Hi guys, welcome to the Mantra. This is Divya, your host for the channel, and this is a new reaction video. क्योंकि कल के मेरे वीडियो के पास के बाद कुछ लोग बहुत ही दुखी हो गए कि मैंने सेकंड हाफ वाले व्लॉगर को बहुत कम टाइम दिया। तो देखिए ऐसा है कि जब किसी का मतलब वेलकम बैक हो रहा है मेरे चैनल पर तो थोड़ा सा तो टाइम मुझे लगेगा ना देखिए देखने में कि वो क्या कर रहा है ज़िंदगी में जब से मैंने उसे छोड़ा है। 2017 से ये व्लॉगर पूरे यूट्यूब पर है, मतलब पूरे यूट्यूब पर छाया हुआ है, रायता फैलाया हुआ है। लेकिन क्यों क्यों इतना रायता फैलाया हुआ है, क्या किया इन्होंने? मैं इनके सिर्फ एक लेटेस्ट वीडियो के बारे में बात करने वाली हूँ जिसका टाइटल है पटना साहिब। 16 घंटे पहले आया है, करीब उन्नीस हज़ार लोगों ने इस वीडियो को देखने के बाद इसमें वैल्यू क्या ऐड की है सोसाइटी में वो खोजने की कोशिश की है। तो उसी कोशिश को आगे बढ़ाते हुए हम ये वीडियो लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। तो ये वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा आफ्टर माय इंट्रो। अगर नहीं किया है सब्सक्राइब तो please do subscribe to Diva Mantra channel. यार यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे रिएक्शन देखने को मिलेंगे आप लोगों को। मिलती हूँ आपसे एक छोटे से इंट्रो के बाद, तब तक कर लो यार सब्सक्राइब कर, लाइक तो कर देना, लाइक अभी कर दो, लाइक हाँ प्रीमियर के चलते ही लाइक कर दो।
Oh, hi. It's me again. I missed you. You remember me, right?
तो बहुत ही ज़्यादा डिमांड के बाद और बहुत लंबी डिमांड के बाद, मतलब ये डिमांड आज से नहीं आ रही, बहुत दिनों से बीच बीच में आती रहती कि उसके बारे में भी कुछ बोलो, उसके बारे में भी कुछ बोलो। तो मैंने सोचा चलो यार बोल ही दे, बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है, बहुत ज़्यादा। मैं किसकी बात कर रही हूँ? मैं देवानी चाय की जो है उनकी बात कर रही हूँ। ये मुझे ना बहुत ही ज़्यादा बोरिंग लगती हैं। इनका ये वीडियो जो एक मैंने देखा है मेरे लिए बहुत मुश्किल काम था, मेरे ज़िंदगी का बहुत बड़ा टास्क था कि मैंने वो वीडियो देखा, ठीक है। और वो वीडियो में देखने के बाद मैं यही सोच रही थी कि इन्होंने ऐसी कौन सी वैल्यू ऐड की है जो इनके पाँच लाख जो सब्सक्राइबर हैं उसमें से जो बचे कुचे उन्नीस बीस हज़ार लोग इन्हें देखते हैं तो वो कौन सी वैल्यू अपनी ज़िंदगी में ऐड करते हैं इनके व्लॉग्स देखने के बाद। यही मेरी कोशिश थी जानने की। इनके लिए मैंने छः पन्ने के नोट्स बनाए हैं क्योंकि ये इनको झेलना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं कि इनका व्लॉग जो है कहाँ से चालू हुआ। इनका व्लॉग जो है पटना वाले व्लॉग आ रहे हैं, पुराने व्लॉग आ रहे हैं और अब आ रहे हैं जब ये कानपुर आके अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही हैं। अब ये इन्होंने फाइनली डिस्क्लोज किया है कि ये कहाँ घूम रही थी। आजकल ये बन गई है पूरी की पूरी यूएफओ, पता है ना यूएफओ आप लोगों को, अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट।
उसमें भी ये प्रो मैक्स है। तो ये है यूएफओ प्रो मैक्स chaikidiwani। कब उड़ के कहाँ लैंड करती हैं, किस ताज होटल में, किस नॉर्मल होटल में, किसी को पता ही नहीं रहता। पता चलने में भी बहुत टाइम लगता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे यूएफओ कहाँ से कब आते हैं, कब कहाँ चले जाते हैं, किसी को पता नहीं चलता, उसी तरह से इनके आजकल कारनामे हो गए हैं। जगह जगह घूमती हैं, जगह जगह का ताज होटल दिखाती हैं और पता नहीं क्या करना चाह रही हैं ज़िंदगी में। देखिए ये तो हम नहीं बता पाएंगे आपको कि ये क्या करना चाह रही हैं, लेकिन स्टार्ट करते हैं स्क्रूटनी इनके वीडियो की। ए, कहाँ पे इनका जो व्लॉग स्टार्ट होता है उधर ये दिखाती हैं कि ये, अ, कहाँ जा रही हैं। सो बेसिकली ये बताती हैं कि देखो सुबह हो गई है और अभी ये हो गया वो हो गया, ये सिटी का व्यू है, इससे हमारे ज़िंदगी में कोई वैल्यू ऐड नहीं होती, हर सिटी का अपना एक व्यू होता है, तो दिखा देती हैं। उसके बाद एक गुरुद्वारा चली जाती हैं। अब देखिए वहाँ पे इन्होंने कोई एक नए पैसे की वैल्यू ऐड नहीं की है किसी भी सब्सक्राइबर की ज़िंदगी में, क्योंकि ये खुद ही पूरे वीडियो में इधर से उधर, उधर से उधर चलते फिरते, कहीं गुरुद्वारे का एक व्यू ले लिया, कहीं गुरुद्वारे की दीवार दिखा दी। इससे किसी को कोई फ़ायदा नहीं होता है। ट्रैवल व्लॉग्स ऐसे बिल्कुल नहीं होते हैं। ट्रैवल व्लॉगर्स जो होते हैं वो आपको बताते हैं आपको वहाँ कैसे जाना है, आपको वहाँ जाके क्या-क्या करना है, किस किस चीज़ की सावधानी बरतनी है, क्या-क्या आपको नहीं करना है। ये सारी चीज़ें इनके व्लॉग में आपको मिसिंग दिखेंगी। बट इनका कहना है कि ट्रैवल करना बहुत पसंद करती हूँ, तो इनको ट्रैवल करने में बहुत आजकल मज़ा आ रहा है। हमको तो लग रहा मज़ा नहीं आ रहा, कुछ और ही आ रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, देखते हैं। आ, फिर से वही क्लिप्स इन्होंने रिपीट किए हैं जो ये पहले घूम रही थी यहाँ वहाँ, you know, अपने मुंह पे कैमरा करके। इन-, इन्होंने गुरुद्वारे की सारी क्लिप काट दी थी ताकि कोई एकदम मतलब अपने वाइल्डेस्ट थॉट में भी गेस ना कर पाए कि कहाँ है जिज्जी, क्योंकि पिछली बार जब इन्होंने सब कुछ दिखा दिया था तो इनका एड्रेस लीक हो गया था। उसके बाद इनकी घमासान लड़ाई और इनके घर में महाभारत चालू हो गया था जो अभी तक चल रहा है। उस महाभारत पर भी हम बहुत जल्दी आने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ तक इनके पूरे वीडियो में कोई भी वैल्यू ऐड नहीं हुई है इनके व्यूअर्स की ज़िंदगी में, ठीक है। और ये बिल्कुल भी इंटरटेनिंग नहीं है, ये बहुत ही बोरिंग है। हमें क्या फ़र्क पड़ता है आप कहाँ घूम रही हैं, क्या कर रही हैं, आपको नहीं बताना, हमको नहीं जानना। अब हम क्या बोलें यार, क्या बोलें। कोई ये, अ, गुरुद्वारे से होटल आ जाती हैं, फिर होटल में दिखाती हैं कि यहाँ पे देखिए खाने का वहाँ का डाइनिंग एरिया जो है दिखाती हैं, वहाँ का फाइन डाइन दिखाती हैं। और वहाँ जाके बारह बजे पूछती हैं कि भैया क्या ये कोई तुम्हारे पास, अ, अ, खाने को नाश्ता पानी है? तो वो लोग बोलते हैं ये क्या आप बात कर रही हैं, इस टाइम कोई नाश्ता मांगता है, आप जाइए, आप आपको सीधे लंच मिलेगा। वहाँ से भी इनको हकाल दिया गया, इन्होंने वो भी दिखा दिया, अगेन नो वैल्यू एडेड। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरे ख्याल से ना वो जिसने बोला ना कि आप क्या मांग रही हैं, ये कोई नाश्ते का टाइम है क्या आपको भी खाना मिलेगा, मुझे लगता है कोई रिएक्शन चैनल होगा उसका पक्का, आप माने या ना माने, हम सच्ची बता रहे हैं आपको। फिर चेक इन की चेक इन चेकआउट की इन्फॉर्मेशन आए आए दिन देती रहती है। हमने यहाँ चेक इन किया, हमने वहाँ से चेकआउट किया, चेक इन का टाइम इतना, चेकआउट का टाइम उतना, लेकिन हमने एक्सटेंड करा दिया, बारह बजे और दस बजे का चेक चेकआउट रहता है हर होटल्स में, लेकिन इन्होंने उसमें भी एक घंटे डिले, मतलब एक घंटा और थोड़ा पैसा वसूल वाली इनको फीलिंग आ गई होगी, लेकिन उससे आपके व्यूअर्स को कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, कोई भी इंफॉर्मेशन आपके व्यूअर्स को नहीं मिली। आ, ये कैमरे से पूरे टाइम बात करती रहती हैं, इस तरह से इस तरह से पूरे टाइम कैमरे से बतियाती हैं जैसे कि आ, सामने कोई इंसान बैठा हुआ हो। मैं जानती हूँ कि सभी vloggers, YouTubers, reaction channels, roast channel सब कैमरे से बतियाते हैं, लेकिन यार ये सब कौन बतियाता है कि मतलब ये मेरा चेक इन टाइम हो गया, अभी मैंने चाय बना ली है, मैंने नाश्ता मांगा तो उसने मुझे नाश्ता नहीं दिया, अब मैं इस होटल में हूँ, अभी मेरा यहाँ पर है, मैंने ये सैशे मंगाया। This is not adding any value and this is so insane that you are talking these things to camera. मतलब कैमरे के पीछे आपके बहुत सारे व्यूअर्स हैं, आप उनसे कुछ अच्छी ढंग की बातें करिए तो समझ में आए, लेकिन you are randomly talking to camera. मतलब कुछ भी आप बना रही हैं, व्लॉग बनाने के लिए आप कैमरा से कुछ भी बातें कर रही हैं, सब्सक्राइबर्स का, व्यूअर्स का आपकी दी हुई इन्फो से कोई भी लेना देना नहीं है। I don't think so कि उन लोग इंटरेस्टेड भी होंगे ये सारी चीज़ें जानने में। मतलब गाइस अगर आप मुझसे पूछेंगे ना, अगर मुझसे रियल लाइफ में भी कोई ये बोले ना कि मैं उस होटल में गई थी ना तो मैंने दो शैम्पू मंगाए थे, फिर उसने मुझे दो दिए तो मैंने चार मंगाए, फिर मैंने चाय पी, फिर इतने बजे मैंने जुराबे पहनी, फिर मैंने ये शॉल वहाँ से लिया था, मैं वहाँ से भाग जाऊँगी। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं भाग जाऊँगी and I will try in my life कि वो इंसान मुझे दोबारा कभी ना मिले ये सब बकवास करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें ये रोज़ करती हैं <laughs> और इनको बीस हज़ार लोग रोज़ देखने जाते हैं। मुझे लगता है कि आपके सब्सक्राइबर्स अब आपका तमाशा बनते हुए देखना चाह रहे हैं, because you are not, you know, your appearance is and whatever you talk is not normal at all. You are going through some sort of condition which only a medical practitioner can tell you. मैं इसके ऊपर कोई comment नहीं करूँगी, but you need counselling for sure dear. अच्छा, इनके videos में इनके हस्बैंड नहीं दिखते तो बहुत सारे चैनल्स बोलते हैं वो चला गया चला गया, चला वाला कहीं नहीं गया। मैं आपको बताती हूँ, बंदा वहीं है, बंदे को बिल्कुल पसंद नहीं है कि ये ये व्लॉगिंग करें। उसने इनको कई बार बोला है कि तू अपना चैनल बंद कर दे, तू videos बनाना बंद कर दे, अगर बना रही है तो मुझे अपने videos में मत ले। एंड ये सारी चीज़ें ये बिल्कुल नहीं मानती इनको। जैसे कि ये बार बार इन्होंने इस व्लॉग में भी कहा है, जिस जिस चीज़ के लिए मुझे मना किया तो मैं वो चीज़ करके ही रहती हूँ। तो ये उसी चैलेंज में उस चीज़ को लेके व्लॉगिंग करती जा रही हैं, इसलिए कोई भी आपको इनके व्लॉग्स में नज़र नहीं आता है। दूसरी चीज़, इनको ये गलतफहमी हो गई, शायद शायद ये पीआर ज़रूर कर रही हैं होटल इंडस्ट्री का, जो ताज होटल और Radisson and this and that, जो भी होटल्स इन्होंने पास्ट में दिखा, इनकी बहन अभी भी दिखा रही है, और ये दोनों जन पीआर कर रही हैं होटल्स का, लेकिन ये फंस सकती हैं। अगर किसी ने भी कंप्लेंट की तो इनको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, ये बात इनको समझ में नहीं आ रही है। तो आ, ये जो आप पीआर कर रही हैं, इससे आपको जो भी थोड़ा बहुत पैसा वैसा मिल रहा होगा, आपको लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हैं। But let me let me tell you this very honestly कि आपके हस्बैंड क्या कर रहे हैं? आईआईटी में पढ़ाई कर रहे हैं, अपना डिग्री के ऊपर काम कर रहे हैं। जिस दिन उनको नौकरी मिल गई ना मैडम, आपका ये जो बिहेवियर अभी वो झेल रहे हैं ना, आप उनके पीछे पीछे घूमेंगी, पीछे पीछे घूमेंगी, क्योंकि ये एक बहुत ही आ, बड़ी सच्ची बात है कि वहाँ से पढ़े हुए लड़कों को नौकरी बड़ी आसानी से मिल जाती है। तो I am pretty sure कि आपके हस्बैंड को भी कहीं ना कहीं मिली जाएगी, कभी ना कभी मिली जाएगी। मुझे नहीं पता इतना टाइम क्यों लग रहा है, वैसे तो पीएचडी में काफ़ी टाइम लगता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आपने बहुत, आपने ही खुद ही बताया था कि पीएचडी कंप्लीट हो गई तो अभी तक नौकरी लग जानी चाहिए थी, लेकिन जिस दिन भी लग गई उस दिन आप पीछे पीछे घूमेंगी, आपकी यूट्यूब की इनकम कहीं नहीं टिकेगी। तो इसलिए आप अगर उनको इस तरह से इग्नोर कर रही हैं या इस तरह से उनका बिल्कुल भी कहना नहीं मान रही तो आप बहुत बड़ी गलती अपनी ज़िंदगी की कर रही हैं। समझ में आ रहा है आपको? यही समझाने की कोशिश मैं आपको कर रही हूँ। इसके बाद ये सब करके एक और एकदम ही वेस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन आई कि मैं मखाने तल रही हूँ कोकोनट वाले घी के अंदर। इससे आपके सब्सक्राइबर्स को कोई फ़ायदा नहीं होता। जिनको मखाने खाने हैं वो खाएंगे, जिन्हें नहीं खाने हैं वो नहीं खाएंगे। मेरे ख्याल से आपको बादाम खाने चाहिए, मखाने से ज़्यादा ज़रूरी आपके लिए इस वक्त बादाम लग रहा है मुझे। रोज़ चार बादाम पानी में रात को फुला दिया करिए और सुबह उठ के उसको चबा चबा के, चबा चबा के, जितना चबा सकती हैं अपने एक मुंह से उतना चबा के आप उसको खा लिया करिए। आपको बादाम खाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, टाइम के साथ आ, कहती हैं कि आ, मेरे हेयर वॉश, फिर इन्होंने बताया कि अब मैं यहाँ पे कानपुर से मेरा आप व्लॉग देख रहे हैं, मैंने हेयर वॉश कर लिया है और मैंने आज मालिश कराई। Again no value added, no value added at all. आप मालिश कराएं, आप नहाएं, आप ना नहाएं, आप पॉटी करने जाएं, your subscribers are not interested to know this. ये व्लॉगिंग नहीं होती है। कहती हैं कि डैंड्रफ हो गया है और इनको डैंड्रफ हो गया है, ये काला कपड़ा पहनेंगी तो यहाँ गिर जाएगा, है ना, डेयर टू वेयर ब्लैक। वहाँ उसमें भी यही बताता है कि भाई काला पहनोगे सर में डैंड्रफ है तो रात दिन भर में झड़ता झड़ता यहाँ पूरा वाइट वाइट हो जाएगा। तो ये उन्होंने वो वाली चीज़ बता दी लोगों को, which was very obvious, we all know it happens. And हमको ये भी पता है कि सर्दी में डैंड्रफ होता है, तो आपके साथ कुछ अलग नहीं हो रहा। लेकिन यहाँ पे बड़े आश्चर्य की बात यह है कि इन्होंने एक इन्फॉर्मेशन ऐड की, एक वैल्यू ऐड की अपने चैनल पे, अपने व्लॉग में गाइस, कि इनको किसी सब्सक्राइबर ने बोला कि नींबू और शक्कर मिला के बालों को शिकंजी बना के पिला दो, बढ़िया मस्त शिकंजी का पेस्ट बनाओ, खोपड़ी पे लगाओ, बाद में उसको धो दो तो डैंड्रफ चला जाता है। लेकिन इनके पास टाइम नहीं है। सबसे बड़े आश्चर्य की बात है कि आपके पास टाइम क्यों नहीं है।
आप क्या करती हैं ऐसा कि आपके पास टाइम नहीं रहता है? ये बड़े आश्चर्य की बात है कि मतलब करती तो हैं आप, जो भी करती हैं सारी चीज़ें रिकॉर्ड करके डाल देती हैं, तो आपके पास टाइम नहीं है, ये बोलने की तो बात ही नहीं। थोड़ी देर कैमरा बंद करो, टाइम ही टाइम है उसके बाद, हाँ टाइम ही टाइम है। ऐसा उल्लू मत बनाया करो लोगों को यार। एक और वैल्यू इन्होंने बहुत ही जो कहते हैं इन्फॉर्मेटिव चीज़ बताई कि इनके सिर में जो डैंड्रफ है वो पता नहीं क्यों है, जबकि ये शैम्पू भी अच्छा यूज़ करती, कंडीशनर भी अच्छे कंपनी का अच्छे क्वालिटी का महंगा वाला यूज़ करती हैं। तो देखिए कोई ज़रूरी नहीं है कि चीज़ महंगी है तो आपको सूट करेगी, हो सकता है आपका सूट ना कर रहा होता हो, हो सकता है शैम्पू को आपका खोपड़ा ना पसंद हो तो। अच्छा, इन्होंने एक और चीज़ बोली कि बालों की स्किन मतलब स्कैल्प, उसको स्कैल्प कहते हैं, स्कैल्प ये खोपड़ी, you know जहाँ पे आपके यहाँ पे अंदर बहुत शोर होगा क्योंकि खाली है, तो बालों की खाल मतलब बाल में स्किन नहीं होती, ये ये तो बाल है, है ना, इसको स्कैल्प कहते हैं। तो कहती हैं बाल की स्किन इनकी ऐसी हो गई वैसी हो गई, बाल की स्किन में से बहुत ड्राई स्किन निकल के गिर रही है, मतलब डैंड्रफ गिर रहा है, मतलब इतना भयानक वैल्यू भी ऐड ना करिए कि हम लोगों को ऐसे लगे कि बस जहाँ से मर्जी आए वहीं से कूद जाओ टाइप का। ऐसा मत मत इत, इतने वैल्यूएबल व्लॉग्स मत बनाओ यार प्लीज़, बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत दुख होता है देख करके। इसके बाद इन्होंने अपना जूता दिखाया और उस जूते के पूरे डिटेल्स दिए और बताया कि जूता कब कहाँ से कितने में ख़रीदा था, कितने दिन चला, उसको वेदर इट्स कंफर्टेबल और not, again no value added. इसके बाद कहती हैं कि ये ग्रॉसरी शॉपिंग करने जा रही हैं, ग्रॉसरी शॉपिंग करके करने जाती हैं, कहती हैं कि हम ग्रॉसरी की शॉपिंग करेंगे, अभी जाएंगे हम। और उसके बाद आपको बताऊं, जैसे ही इन्होंने बोला मैं ग्रॉसरी शॉपिंग करने जा रही हूँ, ऐड आ गया। मैं नोट्स बना रही थी, मेरे हाथ दर्द हो रहे थे, तो मैं मैंने ऐड को स्किप नहीं किया। अब आप इस चीज़ को देख के सुन के खुश हो जाइए कि मैंने आपके वीडियो पे चलने वाले ऐड को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया, because that ad was like a relief for me. और मुझे नोट्स बनाने थे तो मैंने आपके वीडियो पे चलने वाले ऐड को स्किप नहीं किया, मजबूरी में, आउट ऑफ मजबूरी, है ना, तो आपका फ़ायदा तो हो गया वहाँ पर। लेकिन उसके बाद अचानक से अब्रप्ट एक कट लगता है इनके इस पर, और उसके बाद ही बताती हैं दाल की क्लिप डाल देती, कहती हमने दाल खाई और हमने अचानक से पटना के व्लॉग्स का इनका इंफॉर्मेशन आ जाती, मतलब ग्रॉसरी शॉपिंग करने जा रही थी, फिर एक अब्रप्ट कट लगता है जहाँ पे बताती कि आज मैंने सुबह से दाल खाई है, चाय पी है और भी कुछ खाया पिया है, बताया इन्होंने, आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा पटना के व्लॉग्स का ये you know बताती हैं, अपना इन्फॉर्मेशन वगैरह देती हैं। फिर अब्रप्ट एक कट लगता है एंड ये शॉपिंग करके आ रही होती हैं। वहाँ पे इनकी जो वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि इन्होंने एटीएम से चार सौ रुपये निकाले। अब मुझे ये नहीं समझ में आया कि क्या आप कार्ड से स्वाइप करके पैसा नहीं ले सकती थी, क्या आपके पास पेटीएम नहीं, आप हमेशा कैश पेमेंट ही करती हैं। चलो कोई बात नहीं, अपनी अपनी मर्ज़ी, अगर ये करती हैं कैश में पेमेंट तो बहुत ही अच्छी बात है। बट ये सारी information is not required in your daily vlog. This is not daily routine, this is not daily vlogging, this is not vlogging at all, this is something else. Nobody wants to see it कि आपने क्या खाया, कितनी शॉपिंग की, आप कहाँ गई थी तो क्या हुआ, आपके बाल में आ, क्या कहते हैं डैंड्रफ है और स्किन झड़ रही इसलिए आप काला नहीं ग्रे पहन रही हैं, इसलिए आप क्योंकि महंगा शैम्पू यूज़ कर रही हैं वो आपको सूट नहीं। Nobody wants to know this, nobody. That's the reason आपको इतनी गालियाँ पड़ती हैं, हम इसीलिए आपके पीछे इतने सारे लोग लगे, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन भाई मैं नहीं लग सकती पीछे भैया, ये झेलना मेरे लिए बहुत मुश्किल था इनका वीडियो। चलिए देखते हैं आगे क्या हुआ। फिर जब ये शॉपिंग करके आ रही होती हैं तो ये आप लोगों की इन्फॉर्मेशन ऑन पर्पस देती हैं कि आजकल ना मुझे न्यूड कलर बड़े अच्छे लग रहे हैं, मुझे ब्राउन, मुझे ब्राउन में थोड़ा सा ये, थोड़ा सा ग्रे, थोड़ा सा वो अच्छा लग रहा है, मैं आपको दिखाऊंगी। फिर घर आके ये तीन रबर बैंड दिखाती हैं जो इन्होंने उसी कलर के लिए थे। कहती हैं ये रबर बैंड मैंने ले लिए हैं, ये पाँच पाँच रुपए के रबर बैंड हैं। एक हेयर बैंड लेकर आई थी जिसको ये बार बार क्लिप कह रही थी, वो क्लिप नहीं है, वो हेयर बैंड है मैडम। ये तो एक छोटे फिफ्थ क्लास का बच्चा भी बता देगा कि वो एक क्लिप नहीं है, वो हेयर बैंड है। क्लिप फंसती है बाल में, हेयर बैंड सिर्फ यूं लगाया जाता है। अच्छा, रबर बैंड के ऊपर भी इन्होंने कंटेंट छाप लिया कि जब ये पटना गई थी तो इनके पास रबर बैंड नहीं थी, तो इन्होंने बीबा से दो रबर बैंड खरीदे, सौ रुपये का एक, और इन्होंने दो सौ रुपये के दो रबर बैंड खरीदे। फिर उसके बाद कहती कौन करता है ऐसा, आपने ही तो किया ऐसा। आप कौन सा सस्ता नशा करती हैं कि आपको पता ही नहीं चलता कि आपने खुद अभी दो मिनट पहले बोला कि मैंने लिया है, कौन करता है ऐसा। मतलब आप मान रही हैं कहीं ना कहीं कि आप बेवकूफ़ हैं, आप एक्स्ट्रावेगेंट हो जाती हैं क्योंकि आपके पास बहुत पैसा आ जाता है, यही सब बेवकूफ़ियाँ दिखा के लोगों को। तो आपने यहाँ पे आप करती हैं ऐसा, मैं आपको बता रही हूँ इस वीडियो में कि आप करती हैं ऐसा, और भी बहुत सारे लोग हैं उनके पास पैसा ना हाथ के मैल की तरह है, यूँ रगड़ते हैं गिरता है रगड़ते हैं, तो वो लोग खरीदते हैं सौ सौ रुपये के रबर बैंड, है ना। मैं भी खरीदती हूँ हेयर बैंड चार चार पाँच पाँच सौ रुपये के, तो क्या मैं बेवकूफ़ हूँ? नहीं, बेवकूफ़ी नहीं है। जिनको अच्छा लगता है वो खरीदते हैं, जिनको अच्छा नहीं लगता वो नहीं खरीदते। लेकिन आपको अगर ऐसा लग रहा है कि वो बेवकूफ़ी है तो वो बेवकूफ़ी आपने की है और आपने खुद ही उस चीज़ को एक्सेप्ट किया है। इस चीज़ के ऊपर आपने काफ़ी देर तक बोला है कि मैंने बीबा से दो रबर बैंड लिए, मैंने बीबा से दो रबर बैंड लिए, मैंने बीबा से दो रबर, वही रबर बैंड अगर पीआर में आए होते ना तो आप बोलती कि बहुत अच्छा है, इसमें ये ये है, इसका इलास्टिक ख़राब नहीं होता, इसका ये नहीं होता, इसका वो नहीं होता। लेकिन जब पैसा देना पड़ता है ना तब असली रिव्यू बाहर आता है, जैसे आपका आया बीबा के रबर बैंड को लेके, ट्रस्ट मी। फिर अचानक से ये सब करने के बाद ये अपनी शॉपिंग दिखाते दिखाते रबर बैंड दिखा रही थी, फिर इन्होंने पपाया दिखाया, बोला पपाया को हम धो के रखेंगे फिर हम खा लेंगे, हम रात में पपाया खा लेते हैं। वो सब पपाया कांड हुआ इनका, रबर बैंड कांड हुआ इनका, शॉपिंग कांड हुआ। उसके बाद फिर से दो एड्स आ गए।
एक इन्होंने बड़ा ना ये रबर बैंड को लेके इन्होंने इतना ज़्यादा स्ट्रेच किया कि कहती हैं कि जब मैं गई थी पटना तो मेरे पास रबर बैंड नहीं था, तो मैंने बीबा से दो रबर बैंड 200 के ले लिए थे क्योंकि उस वक्त मेरे पास वो चीज़ नहीं थी, तो उसकी वैल्यू मुझे समझ में आई। तो आपके पास जब कोई चीज़ नहीं रहती है आपको तभी उसकी वैल्यू समझ में आती है, ऐसा इन्होंने बोला। अब मेरा सवाल है इनके उन व्यूअर से, उन उन्नीस हज़ार लोगों में से कुछ हज़ार लोगों से जिन्होंने बड़े अच्छे पॉजिटिव comment किए हैं, स्पेशली उन लोगों से कि भाई एक बात बताओ, आप लोगों को इनके चैनल पर कंटेंट की कमी नज़र नहीं आती है? और अगर नज़र आती है तो ये खुद बोल रही हैं कि आपको वैल्यू नहीं पता चल रही कि कंटेंट की वैल्यू क्या है। ये व्लॉग जिसके अंदर कोई वैल्यू ही नहीं है, कोई कंटेंट ही नहीं है, आ, अगला खुद बोल रहा है कि आपको इसकी कमी हो जब होती है किसी चीज़ की तभी आपको उसकी इंपॉर्टेंस समझ में आती है। तो क्या आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि इनके चैनल पर कंटेंट की भारी कमी है, भारी कमी है। देखिए लिख करके रखा है। <laughs> अच्छा, उसके बाद पैन निकाल के लेकर आई, पैन में कुछ प्याज लहसुन फ्राई कर रही थी, कहती कि ये पैन मेरा नहीं है लेकिन जिसका है मैं बताऊंगी नहीं। अब आप मुझे बताइए खाना बनाने वाला बर्तन कोई किसी के घर से कैसे उठा के ला सकता है? बस यही सारी चीज़ें हैं जो चिंदू और चिंदू जैसे लोगों को कंटेंट मिल जाता है, वो तो ऊपर डेली वीडियो बनाते हैं, क्योंकि आपके कंटेंट में बहुत सारे लूप होल्स हैं, बहुत सारा you know आप रायता फैलाती हैं। अभी आपको क्या ज़रूरत है कि उस पैन के ऊपर भी आप सस्पेंस क्रिएट करें कि वो पैन किसका है? ऑब्वियसली आपकी छोटी बहन का होगा, आपकी माँ का होगा, इनका ही होगा, इसीलिए आप नाम नहीं ले पा रही हैं। इतनी नफरत, इतनी नफरत यूट्यूब के कारण घर इस तरह से जलाया है कि किसी से बात नहीं कर रही है, अपने हस्बैंड से भी बात नहीं कर रही है, रह वहीं रही हैं, चाहती क्या है पता नहीं। अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट बनी हुई है, वो भी उसमें भी प्रो मैक्स बनी हुई है, यूएफओ प्रो मैक्स हो चुकी हैं ये। कब कहाँ किस शहर में दिखेंगी आपको पता नहीं चलेगा आई और बहनों, समझ आई? आजकल बहुत उड़ रही हैं, एक्चुअली लिटरली उड़ रही हैं। इंडिगो में, कभी इसमें, कभी उसमें, कभी ताज में, कभी यहाँ का ताज, कभी वहाँ का ताज। ओ my God, Wah Taj, Wah Taj. और कोई ना मिला था तुमको पीआर कराने के लिए। बड़ी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन थी कि आज चौबीस जनवरी है, आज हम सिंगल लेयर करके बैठे हैं। आज जो भी तारीख है भैया देखो गाइस, हम यहाँ ये ये सिंगल वन पीस पहन करके बैठे हैं, वीडियो बना रहे हैं ना। ये बहुत ही वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, तो हम इनसे इंस्पायर होकर आपको भी ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, है ना, ताकि हमको भी बहुत सारे व्यूज़ आए, है ना। उसके बाद इनका कहना था कि ये फिर उसके बाद ये सब करने के बाद, इतना रायता फैलाने के बाद, इतनी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन के बाद ये चाय पीने बैठ गई और इन्होंने कहा कि मेरा सब्र टूट गया था, मैंने आजकल शाम की चाय स्किप कर दी है लेकिन मेरा सब्र टूट गया तो मैं चाय पी रही हूँ। वैसे ही जैसे इनका सब्र वीडियो में टूटा, इस पॉइंट पर आके मेरा सब्र भी टूट गया। मैं नोट्स बना रही थी और मैंने नोट्स बनाने बंद कर दिए, तभी फिर से एक बार ऐड आ गया और फिर से मैंने इनका ऐड स्किप नहीं किया because I was making notes, I wanted a break.
और उसके बाद मैंने ब्रेक लिया करीब आधे घंटे का, गई अपने लिए कुछ लेकर आई नीचे से और उसको खाया पिया और उसके बाद मैंने इनका वीडियो फिर से चालू किया, जहाँ पे इन्होंने सिंगल वन पीस ड्रेस का रोना का दुखड़ा रोया अपने व्यूअर्स के साथ, बोला कि मैं वन पीस ड्रेस की मैंने जो बात की थी अपने पिछले वीडियो में उसका दुखड़ा छेड़ा इन्होंने और बोला कि मुझे comment आया कि तुम कैमरा ऑफ कर दो और पहन के देख लो, तो वो ऐसा नहीं करना है मुझे, मुझे वो पहन के, बेसिकली इन्हें वो पहन के व्लॉग करना है। एक है वो क्रॉप टॉप पहन के कूद रही है और एक है जिनको पहनना है इसलिए बवाल काट रही हैं, वो पहन के काट रही हैं बवाल, ये बिना पहने इनको पहनना है इसलिए बवाल काट रही हैं। इसको कहते हैं फोमो, कि फियर ऑफ मिसिंग आउट। कहीं ऐसा ना हो कि मैं एक भी वीडियो ना बनाऊं वन पीस ड्रेस पहनकर, तो बहन तुम वन पीस ड्रेस पहनकर वीडियो बना लो। इनका कहना है कि इन्हें जिस चीज़ के लिए मना किया जाएगा ये वही करेंगी। तो आज हम लोग इनको मना करेंगे कि आप प्लीज़ बिकनी मत पहन के कोई भी वीडियो बनाइएगा, प्लीज़ प्लीज़, हाँ प्लीज़, हम लोग आपको रोक रहे हैं। आप लोग भी नीचे comment करिएगा कि प्लीज़ झिंगुर chaikidiwani प्लीज़ आप बिकनी में कोई भी वीडियो नहीं बनाएगा। सबको आज मना करना है, क्योंकि इन्होंने जो बोला है ना कि इनको जो मना किया जाता है ये वो करती हैं। सो बेसिकली इनका कहना था कि ये उस ड्रेस को पहन करके व्हाट्सएप पे स्टेटस डालना चाहती हैं, इंस्टाग्राम पे रील डालना चाहती हैं और यूट्यूब पर व्लॉग बनाना चाहती हैं। तो बनाइए, किसने आपको मना किया? हमने मना नहीं किया। हम लोग के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई भी व्लॉगर क्या पहनता है क्या नहीं पहनता है। बट हाँ, जब सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स को फ़र्क पड़ता है तब reaction as a reaction channel तब मुझे भी फ़र्क पड़ता है। लेकिन मैं आज आपको यही बोलूँगी कि प्लीज़ आप बिकनी पहन के वीडियो मत बनाना है, हम लोगों को बहुत शर्म आएगी और मज़ा भी आएगा, लेकिन हम लोग आपको मना कर रहे हैं। अब आपका जैसे कहना है कि आपको जिस चीज़ के लिए मना किया जाता है आप वही करती हैं, तो प्लीज़ करके दिखाइए। आज मेरा अपने सब्सक्राइबर से ये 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 रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ नीचे इनको मना करिए कि बिकनी पहन के कोई भी वीडियो ना बनाए, बिकॉज सो फार आप मुझे बताइए कि इनके चैनल पर आपको कहीं पे भी वैल्यू ऐड होते हुए दिखा क्या? अच्छा, इस चीज़ को, इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं बोलना चाहती हूँ कि इनकी छोटी जीजी का मैंने वीडियो देखा जो रेडिसन होटल में अपना बर्थडे, सॉरी भाभी जी आ गई, बर्थडे मना रही हैं और बर्थडे मनाने के लिए अपने भाई और अपनी मम्मी के साथ वो रेडिसन होटल में रुकी। आप लोग सोच सकते हैं कि इनकी लाइफ ऐसी है कि इन सबको पता है आपस में कि हम सामने वाले को क्या करेंगे तो गुस्सा आएगा। तो जैसे कि जिज्जी जो बड़ी वाली हैं, इनको ताज होटल्स में रुकना बहुत पसंद आने लग गया है अचानक, तो इनको जलाने के लिए वो पूरी फैमिली उधर से फाइव स्टार में जाके रुक रही है, एंजॉय कर रही है, फाइव स्टार होटल्स की फैसिलिटीज़ दिखा रही है, मतलब कट कॉपी पेस्ट बेसिकली, खुद का दिमाग नहीं है। एक ही परिवार से एक ही जैसे चार व्लॉग देख के लोगों को क्या खुशी मिलती है वो मैं समझ कभी नहीं पाती हूँ। और इनकी छोटी वाली बहन को मैं यही बोलूँगी कि अगर आपके पास अपनी खुद की बुद्धि होती कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, तो शायद आपकी लाइफ आज इतनी ख़राब ना होती। और जो लोग इनको बड़ी वाली को कोसते रहते हैं कि इन्होंने घर तोड़ा, इन्होंने नहीं तोड़ा, आप देख लो, खुद देख लो। अब तो ये बात भी नहीं कर रही हैं, लेकिन वो क्या कर रही हैं, इनको जलाने के लिए वही काम कर रही हैं जो ये कर रही हैं। ये फाइव स्टार में जाती हैं तो वो भी फाइव स्टार में जाती हैं, समझ में आया? तो ऐसे होता है, ऐसे होता है। इसलिए जब कोई खुद अपनी मर्जी से कुछ कर रहा हो, जैसे छोटी वाली कर रही है, वो उसकी मर्जी है। She is not a kid, she is not a kid. And this lady is like, she has some लोचा हियर, है ना, कुछ प्रॉब्लम हो गया इनको, और इनको चाहिए है एक uh, कोई प्रोफेशनल जो इनको काउंसलिंग करके इनको समझा सकें। इनके वीडियो से बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी झलकती है, मुझे तो झलकती है, मैं नहीं जानती। एक वीडियो को देखिए, इनका डिकोड करने के लिए मुझे 25 मिनट हो गए हैं अभी तक, मैं बोल रही हूँ, बोल रही हूँ, बोल रही हूँ। इस इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ, क्योंकि भैया अगर मैं बोलते रह गई तो 40 मिनट का वीडियो कब हो जाएगा पता चलेगा नहीं। इतने बड़े लंबे चौड़े वीडियो बना के मुझे आप लोगों को पकाना नहीं है। आज का वीडियो इतना ही, बहुत जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and stay blessed. And बड़े मुँह वाली बहुत ही जल्दी आ रही हूँ, जो तुमने मैक्रोनी की हत्या की है ना अपने वीडियो में, जीरा डाल करके सरसों के तेल में उसको फ्राई करके। I am offended. कोई खाने की बेइज्जती इस तरह करता है तो हमको अच्छा नहीं लगता। देखिए, क्योंकि हम बिलीव करते हैं कि अगर आप इटालियन बना रहे हैं ना तो इटालियन तरीके से ही बनाइए, उसमें अपना इंडियन तड़का ना लगाइए। लेकिन ये भाभी जी जो है ना, ये तो मैक्रोनी की सब्जी बना के वाह वाह कर रही थी और बहुत ज़्यादा हैपनिंग बन के साउंड करने की कोशिश कर रही थी। मैंने देखा, मैंने देखा भाभी जी, मैं बहुत ही जल्दी आपके ऊपर एक वीडियो लाने वाली हूँ, तैयार रहिए, तैयार रहिए, आप लोग भी तैयार रहिए। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलती हूँ, तब तक के लिए take care and stay blessed. I love you all, bye bye.
I can see you from behind. You can hear me in your mind.